दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे किचन में। अगर आपके पास भी पहले से ही achar का तेल रखा है तो mirchi achar इसमें डालकर बड़ा आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। इसके टेस्ट में कोई भी कमी नहीं आएगी। बहुत ही फटाफट जल्दी से आप mirchi achar बना सकते हैं। तो दोस्तों, mirchi achar तो डालने के लिए फैमिली वाले भी बोले थे, लेकिन बोल रहे थे कि घर में तेल नहीं है और achar मसाला नहीं है तो कैसे डालें। तो मैंने कहा कि आपको नया तेल और नया मसाला लेने की ज़रूरत ही नहीं है। बोले क्यों भाई, बिना मसाले के बिना तेल के कोई achar बनता है क्या? हमने कहा रुको ज़रा, हम आपको आज नया तेल और नया मसाला यानी बिना मसाले के बिना तेल के आपको आज हम ये बनाकर दिखाएंगे। तो बोले कि वो कैसे? हमने कहा आपने पहले achar डाला था? तो बोले कि हाँ डाला था। हमने कहा उसका तेल बचा है? तो बोले कि हाँ बचा है। हमने कहा कि वो ही उठा के लेके आओ, चलो फटाफट से, और हम आपको आज ही mirchi achar बनाकर दिखाएंगे। तो दोस्तों, जैसे ही घर में जो तेल रखा था ना, वो तेल मैंने जल्दी से मंगा लिया और इसको मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने देखा इसमें थोड़ी सी आम की जो थी ना achar थोड़ा सा बचा हुआ था। ये देखिए, इसमें पहले से ही आम का achar डाला था। ये 1 साल पहला achar है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये ख़राब भी नहीं हुआ और उसमें तेल के अंदर थोड़ा-थोड़ा मसाला भी पड़ा है। तो इसलिए हमें इसमें मसाले की ज़रूरत ही नहीं है और नया तेल लेने की भी ज़रूरत नहीं है। जो हमारे पास तेल है achar का बचा हुआ, यही तेल काफ़ी है। तो दोस्तों, कैसे achar इसमें हम डालेंगे और किस तरह इसे स्वादिष्ट बनाएंगे, तो चले आज achar फटाफट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है इस तरह से achar की मिर्ची। तो मैंने देखा मिर्ची ताज़ी तो है ही नहीं, लेकिन एक दिन पहले मिर्ची रखी थी। तो मैंने सोचा कोई बात नहीं है, मिर्ची ख़राब तो नहीं हुई है, बस कलर चेंज हो गया है। तो कलर चेंज होने से मिर्ची ख़राब नहीं होती है, मिर्ची एकदम सही रहती है, बस कलर चेंज हो जाता है और कलर चेंज होने की वजह से हमारी मिर्ची में कोई ख़राबी नहीं होती। तो दोस्तों, मैंने जैसे मिर्ची लिया तो इसका मैंने इस तरह से बीच में से इस तरह से चाकू से काट कर इसका मुंह खोल लिया है। पूरा मुंह खोलना है ऊपर से नीचे तक। इसका जो है पूरी को अलग-अलग पीस नहीं करने हैं, जुड़वा पीस रहने हैं और बस इसका मुंह खोल लेना है इस तरह से। तो मैंने इसके सारे के मुंह खोल लेने हैं।
अब मैंने सारे मिर्ची के मुंह खोल लिए हैं। अब मैं आपको बताऊंगी आगे ये स्वादिष्ट किस तरह बनने वाला है। तो हम यहाँ ना पर मसाला लेंगे और ना ही लेंगे यहाँ कोई मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, कुछ भी नहीं लेंगे। बस सिर्फ यहाँ पर सादा नमक लेना है। जो नमक आप सब्जी में डालते हैं, खाने में खाते हैं, सिर्फ वही नमक लेना है। और इस नमक को इस तरह से जो हमने पीस बनाए हैं, मतलब जो पीस के मुंह खोले हैं मिर्ची के, मुंह खोल खोल कर इसके अंदर हम इस तरह से नमक को भर देंगे, अच्छी तरीके से भर देंगे। इसी तरह हम मसाला भी इसमें भरते हैं, तो इसी तरह से हमने पूरी मिर्ची में नमक भर दिया है। तो अब हम इसे डालेंगे। जो तेल हमारे पास रखा था achar का पहले से ही 1 साल पुराना, तो उसी में हम मिर्ची डाल रहे थे। तो फिर घर वाले बोले कि ये क्या कर रही हो तुम, ये तो तुम इस तरह से मिर्ची ख़राब कर दोगी यार, पहले इसमें नमक भर दिया और अब जो पहले से एक्स्ट्रा तेल रखा था achar का बचा हुआ उसमें डाल दिया है। तो मैंने कहा हाँ भाई, तभी तो आपका achar का मसाला और नया तेल लाने से बचोगे, तभी तो आपका खर्चा कम होगा। तो आपको तो मिला नहीं था, तो हमने सोचा इसी तरह से हम इसको कामयाब कर देते हैं। इसका तेल का आप क्या करते हैं, ऐसे तो वेस्ट जाता, तो हमने सोचा इसी को कामयाब कर लेते हैं, क्यों वेस्ट जाए भाई कोई चीज़। तो मैंने फटाफट से इस तरह से इसमें डाल दिया है achar की मिर्चें। और अब आप देखिए मैंने यहाँ पर इसे 4-5 दिन के लिए रख दिया था ढककर, और आप देख सकते हैं पहले से इसका कितना कलर चेंज हो चुका है। तो देखा दोस्तों, तेल का ज़्यादा खर्चा भी नहीं हुआ है और achar मसाला भी नहीं लगा है, बाकी कोई और चीज़ भी नहीं लगी। तो 2-3 चीज़ से ही फटाफट ये बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपके भी पास पहले से achar डाला हुआ तेल पहले 1 साल पुराना या 2 साल पुराना या 6 महीने पहले रखा है, तो आप उसे दोबारा से फिर यूज़ कर सकते हैं और अच्छे से इसमें mirchi achar डाल सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगी कि इसमें फुई कैसे लगती है। जो फुई लगती है ना, ख़राब हो जाता, किस वजह से लगता है वो मैं आपको बताऊंगी। इस तरह के देखिए सफ़ेद सफ़ेद या फिर काली फुई भी आ जाती है। ख़ास करके ज़्यादातर जो है ना achar में सफ़ेद फुई आती है, वाइट फुई तो इस तरह से आती है, क्योंकि अगर हम तेल को इतना ऊपर रखेंगे कि achar की जो मिर्ची या आम का जो achar हम डाल रहे हैं वे नी-, उसके पीस बिल्कुल तेल में नीचे डूब जाने चाहिए। अगर तेल से ऊपर रह गया तो उसमें फिर फुई लग जाती है, ख़राब हो जाती है। और अब दोस्तों इस achar को आप किसी भी डब्बे में पैक करके स्टोर कर सकते हैं। इसे फ्रिज में रख लेना है। फ्रिज में रखने से जो है ना mirchi achar अच्छा रहता है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक दोस्तों में शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले को नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।